हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आज मैं शेयर करूंगी आप सभी के साथ में इजी Dinner Recipe, जिसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि ये कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। इसे अगर आपके यहाँ पे गेस्ट आ रहे हैं तो भी आप इसे बना सकते हैं, ज़रूर बनाइएगा। इसको बनाने के लिए हमें एक बोल लेनी है जिसमें हमें पिसी हुई शक्कर दो टेबल स्पून लेनी है। शक्कर में हमें दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डालना है, साथ ही इसमें वन टेबल स्पून दही ऐड करनी है, वन टीस्पून बेकिंग पाउडर डालिएगा और वन टीस्पून नमक डालिएगा। इस तरह से ये चीज़ें डालने के बाद में आपको वन फोर्थ कप अराउंड लेना है रवा, यानी कि सूजी, ये बारीक वाली ली है मैंने। और इसी के साथ इसमें एक कप आपको फ्लावर लेना होगा। मैंने यहाँ पे वाइट फ्लावर लिया है। अभी इन सारी चीज़ों को हाथों से अच्छे से मिलाकर कंबाइन कर लेना है। टेक्सचर कुछ इस तरह का हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको ना आधा कप फ्लावर और ऐड करना होगा। जितना मैंने रेशो चीज़ों का बताया है उसी हिसाब से आपको लेनी है और लेकर इसे फिर से अच्छे से मिला लेना है। डो यहाँ पे क्रम्बी टेक्सचर का हो गया है। इस पॉइंट पे हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा कर कर गुनगुना पानी डालना है और पानी डालकर इसका बिल्कुल सॉफ्ट सा मुलायम सा डो तैयार कर लेना है। तो लगातार इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर डो को आप अच्छा सा गूँथ लें और जब ये डो रेडी हो जाती है तो इसे तकरीबन पाँच दस मिनट का रेस्ट ज़रूरी दीजिएगा। तो इसे ना कवर कर कर साइड कर लें। तो सबसे पहले डो बना लें। नेक्स्ट स्टेप की तरफ आते हैं जहाँ पे हमने लिया हुआ है चिकन, जो कि मैंने बोनलेस चिकन लिया है 500 ग्राम और इसको मैंने पीसेस में काट लिया है। अभी मैं इसमें वन टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून काली मिर्चों का पाउडर, वन टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून चाट मसाला पाउडर और दो टेबल स्पून दही ऐड कर रही हूँ। साथ ही इसमें मैं वन टीस्पून डालूँगी विनेगर, आप चाहे तो इसकी जगह पे हाफ़ लेमन जूस डाल सकते हैं, और one tablespoon ginger garlic paste डालिए। चिकन को ये सारे मसाले बिल्कुल अच्छे से लगा देने हैं और लगाकर इस चिकन को आपको 20 से 25 मिनट के लिए साइड पे रखना है, जिससे चिकन में मैरिनेशन का अच्छा टाइम मिल जाए और चिकन मैरिनेट हो जाए। नेक्स्ट स्टेप की तरफ आते हैं जहाँ पे हमें एक पैन लेनी है जिसमें one tablespoon oil spread कर लेना है और पाँच छः लहसुन की कलियाँ डालनी है। लहसुन की इन कलियों को हमें आधे मिनट तक फ्राई कर लेना है। इसी के साथ इसमें हमें प्याज डालनी है। मैंने एक लार्ज साइज़ की अनियन ली है जिसको मैंने रफली काट कर यहाँ पे डाल दिया है। अब लहसुन के साथ प्याज भी हल्की हल्की भुनना शुरू हो जाती है तो इसका कलर हल्का सा हमें, अ, कैरमलाइज होने देना है, इसीलिए इसे लगातार भूनते रहें तेज़ आंच पे। इसी में एक टुकड़ा अदरक का डाल दीजिएगा और तीन चार हरी मिर्चें साबुत तोड़ कर डाल दीजिएगा। ये सारी चीज़ें डालकर आपको फिर से एक से दो मिनट तक इसको लगातार भूनते रहना है और आप देख सकते हैं ग्लेज़ आने लगा है और प्याज हल्का कैरमलाइज हो रहा है। इसी पॉइंट पे आपने फिर से दस बारह काजू डाल देना है और डालकर इसे भी अच्छे से भून लेना है। यहाँ पे हम ग्रेवी के लिए बेस तैयार कर रहे हैं जिसके लिए हमें इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। ये मसाला रेडी है। एंड में आपको हैंडफुल ऑफ कोरिएंडर लीव्स डालना है और डालकर इसे बस फ्लेम से उतार लेना है। थोड़ा ठंडा कर लेने के बाद में इस मिक्सचर को ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र करना है, पानी डालकर ग्राइंड कर लेना है।
सेम पैन में मैंने अब यहाँ पे बटर लिया है, दो टेबल स्पून के लगभग मैंने बटर लिया है। बटर को मेल्ट होने दे रही हूँ और जैसे ही बटर मेल्ट होने लगी है, जो मैरिनेट किया हुआ चिकन था वो हमें इसमें डाल देना है। चिकन में जो भी मसाला वगैरह या मैरिनेट बच जाता है वो आपको इसमें नहीं डालना है, बस बोटी बोटी उठाकर बैटर में डाल देना है। डालकर इसे लगातार सिकने दीजिए और तीन चार मिनट हो तो इसकी साइड चेंज कीजिए और लगातार इसको भूनते रहिए जब तक ये थोड़ा सा टिक्का फ्लेवर का नहीं हो जाए। चिकन हमारा तैयार है, इसे साइड पे कर लेते हैं। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है बटर की। अब यहाँ पे नेक्स्ट पैन में फिर से मैंने कुकिंग ऑयल डाला है दो टेबल स्पून। इसमें दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग डाल रही हूँ, एक हरी इलायची डाली है। इन गरम मसालों को आधे मिनट तक क्रैकल होने दें या इसकी खुशबू जो है ना इस तेल में आने दें, जिससे बहुत प्यारी सी फ्लेवर आ जाती है, खुशबू बहुत अच्छी आती है। जब ये मसाला क्रैकल हो जाता है तो जो बनाया हुआ पेस्ट है वो हमें इसमें स्लोली डाल देना है और डालकर इसे स्टर कर लेना है। फ्लेम मैंने अभी यहाँ पे मीडियम करी है और मीडियम फ्लेम पे मैं इन मसालों को अच्छे से भूनती जा रही हूँ। मसाला एक बार मिल जाता है तो अच्छे से आपको इसकी भुनाई कर लेनी है। साथ ही इसमें हाफ़ कप पानी डालकर जो ग्राइंडर जार में मसाले होते हैं ना वो इसमें मिलाकर डाल देने हैं और इस मसाले को अच्छे से कुक कर लेना है। इसी पॉइंट पे मैं इसमें एक टेबल स्पून बटर यहाँ भी ऐड करूँगी ग्रेवी के लिए और डालकर इसको अच्छे से चला दूँगी क्योंकि इसमें बटर का बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। तो बस बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा ये हरियाली बटर चिकन बनकर तैयार होता है। फ्रेंड्स, एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल नई ज़बरदस्त सी रेसिपी है। लिड लगाकर मैं इसे सेवन एट मिनट्स के लिए लो फ्लेम पे कुक कर रही हूँ, जिससे ऑयल सेपरेट होने लगे, जो बटर हमने डाला है वो निकलने लगे और मसाला बिल्कुल अच्छे से भुन जाए। यहाँ पे देख सकते हैं आप कि मसाला बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है और कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है और बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो इस पॉइंट पे मैं ना जो हमारा बनाकर ग्रिल चिकन रखा हुआ है वो इसमें डाल देती हूँ और डालकर इसे मैं ग्रेवी के साथ में अच्छे से मिक्स कर लूँगी। चिकन तो ऑलरेडी हमारा गल चुका सा होता है, बहुत अच्छे से सॉफ्ट से टेंडर से चिकन बोटी हो जाते हैं, तो आपको इसको ग्रेवी में डाल देना है और डालकर इसे लगातार चलाते रहना है। देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे कि ये जो बिल्कुल नेचुरल सा कलर मैंने दिया है, ग्रीन कलर, हरे धनिए से आया है, हरी मिर्चों से आया है और ये बटर चिकन बहुत ही यम्मी बनता है। तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, लंच हो या डिनर। लिड लगाकर इसे भी हमें फिर से चार पाँच मिनट कुक करना होगा, जिससे चिकन के बोटियों में ग्रेवी का फ्लेवर आ जाए और बहुत जायकेदार, मज़ेदार, टेस्टी सा, बहुत ही जूसी सॉफ्ट सा चिकन बनकर तैयार हो। और ये जो ग्रेवी है ना इसमें कोट हो जाता है तो बहुत ही यमी लगता है। देखिए अच्छे से मिला देने के बाद में बिल्कुल अच्छे से ये चीज़ें मिल चुकी हैं, चिकन गल चुका है। एंड में हमें फ्लेम लो कर कर इसमें थोड़ा सा क्रीम और दूध डालना है। अगर आपके पास में क्रीम नहीं है तो आप दूध डाल सकते हैं या दूध की मलाई जम डाल सकते हैं। अभी यहाँ पे इसे फिर से इसे चला दें और चलाकर इसकी ग्रेवी जो कंसिस्टेंसी है इसको ठीक कर लें। इतना ही मुझे चाहिए था पराठे के साथ खाने के लिए, बिल्कुल परफेक्ट है ये। एंड में थोड़ा सा कसूरी मेथी के पत्ते क्रश किए हुए डाल दीजिए, जिससे और भी अच्छी खुशबू आ जाती है। चाहे तो एक्स्ट्रा अगर गरम मसाला आपको ज़्यादा अच्छा लगता है तो ऊपर से भी थोड़ा गरम मसाला डाल सकते हैं और डालकर इसे बस अच्छे से मिला लें और ये हरियाली बटर चिकन बनकर बिल्कुल तैयार है। बहुत ही ज़्यादा अनोखी नई सी रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी बनती है।
डिलीशियस सा बटर चिकन हमारा बनकर तैयार है, इसे साइड पे कर लेते हैं और अब आते हैं हम अपने डो की तरफ़, जो कि हमारा रेस्ट हो चुका था और तकरीबन 10-12 मिनट से ये रेस्ट हो रहा है। और अब मैं इसको दोबारा पंच लगाकर गूँथ लेती हूँ क्योंकि ऑलरेडी सॉफ्ट हो चुका है और इसके हमें पेड़े बना लेने हैं। तो लगभग मैंने डेढ़ कप के अराउंड लिया हुआ था जो मैदा, उसके से ना तकरीबन आपके पाँच छः पराठे बन जाते हैं मीडियम साइज़ के और बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो अब हमें लोई बनाकर बोर्ड पे ले लेनी है, थोड़ा सूखा फ्लावर लगाना है और इसको बेल कर बड़ा कर लेना है। देखिए इस तरह से मैंने इसको बड़ा कर लिया है और अब इसके ऊपर हल्का सा ऑयल या बटर लगा दीजिए और इसे फोल्ड कर लीजिए जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। अनइवन सा ही रखना है आपको, फिर भी बहुत ही अच्छे राउंड पराठे बनते हैं। और बस इसे दोबारा हमें बेल लेना है और बेल कर इस तरह से पतला और बड़ा बेल लेना है जिससे ये बहुत ही फ्लेकी ज़बरदस्त सा पराठा बने। गर्मा गर्म तवे पे हमारे ये पराठे को डालना है और इसे सेक लेना है। एक साइड पे हल्का हल्का सा कलर आने लगे तो इसकी साइड चेंज कर दीजिएगा। थोड़ा सा ऑयल, मक्खन या बटर डालकर इसे हल्का हल्का सा सेक लें दबा दबा कर और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा यमी हरियाली बटर चिकन के साथ में खाने के लिए बहुत ही क्रिस्पी फ्लेकी पराठा बनकर तैयार होता है, बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स। तो दबा दबा कर इस पराठे को ना हल्का सा कलर आने तक सेक लें और ये देखिए गोल्डन बेहतरीन सा पराठा सिक चुका है और रेडी हो चुका है। एंड में जब आपने सारे पराठे बनाकर रेडी कर लिए हैं तो इसको आपको थोड़ा सा क्रश कर देना होगा जिससे ना इसकी जो फ्लेक्स है वो विजिबल हो जाए और बहुत ही अच्छे से हो जाए। तो जब भी आप पराठा बनाया करें, लच्छा पराठा हो या कोई भी तरह का पराठा हो, उसको थोड़ा क्रश कर लें और सर्व करते टाइम जिससे ये फ्लेक्स विजिबल हो जाते हैं और बहुत ही अच्छा पराठा बनता है सॉफ्ट सा। तो पराठा तैयार है, अब प्लेटिंग कर लेते हैं हमारे ये ज़बरदस्त पराठे के साथ में। ये हरियाली बटर चिकन का कॉम्बिनेशन बिल्कुल अनोखा ज़बरदस्त कमाल का है, तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेड वाला बटर चिकन अगर आप खा खा कर बोर हो गए हो फ्रेंड्स, तो ये हरियाली बटर चिकन बिल्कुल ब्रांड न्यू धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी दी है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। साथ ही ये जो पराठा है ना, इसमें चार चाँद लगाता है और मज़े का लगता है। तो एक बार इस डिनर या लंच के कॉम्बो को घर पे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। संडे को, वीकेंड को कभी भी ट्राई कीजिएगा, उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगी। कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लग रही है फ्रेंड्स तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल पे नए सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह की और भी धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपीज़ मैंने मेरे चैनल पे डाली हैं, combo recipes, special combination recipes भी आपको मिल जाएंगी, तो जाकर देखिएगा, चैनल विजिट कीजिएगा, प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, चेक कीजिएगा, बहुत ही अच्छा सा मिल जाएगा आपको। तो चलिए फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। इस रेसिपी को कीजिएगा एंजॉय और बताइएगा कैसी लगी। चलिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।